पश्चिम महाराष्ट्र एजुकेशन ट्रस्ट द्वारा संचालित Lady Halima Begum Urdu semi English primary school and Ismail Hasan Khan Urdu primary school से मैं परवीन हनीफ शेख आपके सामने पाँचवीं जमात का अपकार का उपकार ये लेसन आपके सामने पेश करने जा रही हूँ। किसी तालाब में एक कछुआ रहता था। तालाब के बिल्कुल किनारे पर जामुन का एक पेड़ था। समय आने पर उस पर मीठे जामुनों के गुच्छे लगते। पास के गांव के लड़के उस पेड़ के जामुन खाने के लिए आते। कुछ ही दिनों के बाद जामुन के उस पेड़ पर एक कौवा और उसकी पत्नी आकर रहने लगे। कौवा अक्सर दूसरों को परेशान करता रहता या लड़ता झगड़ता रहता। जब कछुआ तालाब से निकलकर ज़मीन पर आता तो कौवा उसकी पीठ पर सवार हो जाता और उछल कूद करता। कई बार तो कौवा अपनी ताकत का दिखावा करता हुआ उसे उलट पुलट दे भी देता। उससे दुखी कछुआ, इसके विपरीत कौवे की पत्नी नर्म स्वभाव की थी। पति पत्नी के स्वभाव की असमानता से कछुआ भली भांति परिचित था। कौवे से दुर्व्यवहार करने के लिए पत्नी उसे अक्सर मना करती। एक दिन जब कछुआ तालाब से निकलकर ज़मीन पर धीरे धीरे चलने लगा तो कौवे की नज़र उस पर जा पड़ी और वह झट से ऊपर चढ़ गया। कछुए को गुस्सा आ गया। वह बोला, क्यों भाई कौवे, मेरी पीठ पर चढ़कर मुझे तंग कर क्यों करते हो? आखिर तुम मुझसे क्या चाहते हो? तेरे ऊपर मज़े से सवारी करना चाहता हूँ। ऐसा करने से मुझे बड़ा मज़ा आता है, हंसता हुआ कौवा बोला। कछुए ने पूछा, दूसरों को तंग परेशान करके खुश होना कहाँ की भलमनसाहत है? क्या तुम भी मुझे अपनी पीठ पर बिठा सकते हो? कौवा एकदम बोला, क्यों, मैं क्यों तुम्हें बिठाऊं अपनी पीठ पर? जब कौवा कछुए को और भी ज़्यादा परेशान करने लगा तो कछुए ने तालाब से बाहर आना कम कर दिया। कुछ दिनों के बाद कौवे की पत्नी ने घोंसले में अंडे दिए। उधर पेड़ पर लगे जामुनों के गुच्छे भी पकने लगे थे। एक दिन गांव के लड़के आए और जामुन के पेड़ पर चढ़कर जामुन खाने लगे तो कौवा दंपति ने काव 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 करके आसमान सिर पर उठा लिया। एक लड़का जब कौवे के घोंसले के पास जाकर एक गुच्छे को तोड़ने का प्रयत्न करने लगा तो हिलने डुलने के कारण घोंसले में से एक अंडा निकलकर सीधा तालाब में गिर गया। कौवा दंपति अपना एक अंडा तालाब में गिर जाने के कारण बहुत दुखी हो गए। वे तालाब के किनारे बैठकर फूट फूट कर रोने लगे। पानी में बैठे कछुए ने गिरते हुए अंडे को देख लिया था। कुछ ही पल बाद वही कछुआ अपने मुंह में अंडा लेकर बाहर आया और घास पर रखता हुआ बोला, शुक्र है कि तुम्हारा अंडा पानी में ही गिरा। यदि थोड़ा दूसरी तरफ गिर जाता तो टूट जाता। मैंने पानी में से ही इसे गिरते हुए देख लिया, मुंह में पकड़ लिया। उसके अंदर ही जा, उसके अंदर की जान बच गई है। अब चिंता की कोई बात नहीं, यह सुरक्षित है, संभालिए। कछुए की यह बात सुनकर कौवा अपनी करनी पर बहुत दुखी हुआ।
उसे अपनी एक एक करतूत याद आ रही थी। पर अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। कछुए को धन्यवाद देने के लिए उन दोनों पति पत्नी के पास शब्द नहीं थे। कौवे ने कहा, आज मेरी आँख खुल गई, मैं अपने किए पर लज्जित हूँ, मैं भविष्य में किसी को भी कष्ट नहीं दूंगा। कछुए ने कहा, जब जागो तब है सवेरा। अब सब हिल मिलकर रहने लगे। Very good, thank you very much.